दातों के बंखते हैं आई है वैज we see whether done get कीरách Goddess bell मुखी देख सकते हैं जरे सकते हैं कर संदुर्य कंचा किते होरो दातों काने बंख्या छलते हैं में किते हैं इनले अविज में पने इस डातों के मीर हम दातों यह जो दात है इसमें आप देखेंगे कि यहां पर कीरा लगा हुआ है और यह कीरा जो है और अभी मैंने ज़र्स पेशिंक का दात एक्स्टैक्ट किया है तो अभी मैं लाइब एक्सपेरिमेंट करी हूँ कि क्या इसमें से कीरा निकल रहा है या नहीं निकलता है वह भी जिन्दा, जो कि जेनरली गाउं में आप जाएंगे तो देखेंगे कि जिन्दा कीरा इसमें से निकलता है तो क्या ऐसा सच में है देखते हैं थोड़ा सा नस्दिक नीचे नीचे अभी आप देखेंगे कि जो ये कीरा वाला पार्ट है जहांसे दान्त खराग है इसको मैं क्लीन करूंगी तो क्या कोई कीरा निकल रहा है अब ही मैंने यहां पर आप देखेंगे कि जितने भी ब्लैक पार्ट थे वह मैंने हटा दिये और यहां पर मैं आपको क्लीन करके वाटर से दिखा रहे हूं कि क्या यहां पर कोई कीरा वी दिख रहा है जो की चल रहा हो तो नहीं ऐसा नहीं दिख रहा है अब इस चीज को अब आप देखेंगे कि यहां पर बिल्कुल भी कोई ब्लैक स्पार्ट नहीं है ठीक है कि यहां पर आप देखेंगे कि बिल्कुल भी कोई ब्लैक स्पार्ट नहीं है और यहां पर आप देखेंगे कि बिल्कुल भी कोई ब्लैक स्पार्ट नहीं है मैंने सारा क्लीन कर दिय और यह वोल में से कोई भी कीरा यहां पे चलता हुए आपको नजर नहीं आएगा फ्लोर पे यानि कि यह एक मित है जो कि हम लोग इसको समझते हैं कि कीरा जो है जो है जो दवाई डाल के गाओं में जो होता है यह निकाल दिया जाता है तो ऐसा नहीं है आपको डेंटिस्ट प्रशार सब्सक्राइब allora जो है अगर हम इसको माइक्रीष्कोप पर देखें क्या थे सच में दिखेगा खीक है चलता हुए तो आभ हम लोग इसको देखते हैं थ्वड़ा सा माइक्रीयस्कोप पर ही हम बीकिल醒 है किलता हुआ किलिकह क्याओ क्या में था ट्क्याB अब कीनाब होगा तो दिखेगा ठीक है 400 ताइम्स यहां पे इमिज ज्यादा दिखता है बड़ा दिखता है लेकिन यहां पे कुछ भी ऐसा नहीं दिख रहा है और इसको देखने के लिए डार्क फिल्ड माइक्रोस्कोप हमें यूज करना होता है जिससे कि हमें पता चलता है कि कीरा है कि नहीं तो यह एक मित है जो कि हम लोग समझते हैं कि दाथ से कीरा जड़वा लेना चाहिए या उसे हम लोग दवाई देखे ज़ाड के निकाल सकते हैं जिन्दा कीरा तो ऐसा कोई भी जिन्दा कीरा दाथ के अंदर नहीं होता है जो कि आप नग नाख उसे देख सकते हैं और इवन सिंपल माइक्रोस्कोप में भी से नहीं देखा जा सकता है इसके लिए आपको डार्क फिल्ड माइक्रोस्कोप चाहिए लाइव और गयानिजम को देखने के लिए और उस समय दांत जो है आपका ठीक से प्रिपेर होता है उस सेक्शन के लिए तब जाके हम लोग उसको देख पाते हैं तो यह जो आप गाउं में देखते हैं कि दातों से कीरा जहाड के निकाल दिया है केमिकल की द्वारा लाइव कीरा यह एक मीत है और यह टेक्नीक होता है जिसके माध्यम से वो लोगों को इस तरह से कंविंस करते हैं तो उम्मीद करते हैं कि आप मीट के चक्कड में नहीं पढ़ेंगे और अपने दाटों का केर देंगे साइंटियो सो मच पर वाचिंग